Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और Laravel की इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं फाइल एंड folder structure की। जब हमने लास्ट वीडियो के अंदर हमारा प्रोजेक्ट को इंस्टॉल करा था तब हमने देखा था कि ये इतनी सारी फाइल्स जनरेट हो गई हैं और यहाँ पे ठीक है रन हो रहा है प्रॉपरली, बट ये इतनी सारी फोल्डर्स और फाइल्स आ गई, इनका क्या काम है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा किस folder का क्या काम होता है, किस फाइल का क्या काम होता है। सो, मैं आपको सारे के सारे folder के बारे में बताऊंगा, बट जो मेरा मेजर फोकस रहेगा वो इन फाइल्स और folder के ऊपर रहेगा। ऐसा क्यों? क्योंकि देखो बिगनर लेवल के ऊपर आपको पूरे प्रोजेक्ट का Structure जानना एक थोड़ा सा मुश्किल है कि एक एक फाइल के अंदर क्या क्या होता है क्या क्या नहीं होता। अगर मैं कोई भी एक फाइल खोल के दिखाऊं आपको मैं कॉन्फ़िगरेशन, तो इतनी सारी फाइल्स होगी, तो मैं इतने को अभी पे नहीं पढ़ सकता क्योंकि मेरी तीसरी चौथी वीडियो है हमारी ये, और इसके अंदर ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे तो उनको याद करते रह जाएंगे, काम कब करेंगे, राइट। सो मैं इन folder और फाइल्स की बात करूंगा जो कि एटलीस्ट बिगनर को ये चीज़ें एटलीस्ट पता ही होनी चाहिए कि कौन सा folder किस में यूज़ आ रहा है, ये वाली जो मैंने यहाँ पे रखी हुई है, ठीक है। तो हम बात करेंगे, बस वैसे सब कुछ बताऊंगा, बट जो मेजर हमारा फोकस रहेगा कि Html हम कहाँ पे कर सकते हैं, Model वाला folder हमारा क्या होता है, Controller वाला folder क्या होता है, Routing वाला, फाइल स्टोरेज वाला, Config वाला और डिपेंडेंसी फाइल, राइट। और इस वीडियो के लास्ट के अंदर मैं एक इंटरव्यू क्वेश्चन पूछूंगा आपसे, उसका आपको आंसर करना है कमेंट बॉक्स के अंदर। अगर नहीं भी करना चाहते तो मत करना, बट उसके बारे में पढ़ जरूर लेना या फिर मेरे से ही पूछ लेना कमेंट के अंदर, मैं आपको बता दूंगा, राइट। सो वो मिस मत करना, वो बहुत ज़रूरी होता है। सो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले ऊपर से ऐप folder के साथ। देखो जो ऐप आपका folder होता है इसके अंदर आपकी जो एप्लीकेशन का कोर कोड होता है ना वो लिखा रहता है। अब कोर कोड से क्या मतलब है? कोर कोड से मेरी तीन चार चीज़ों से मतलब है। पहला हमारा Controller, दूसरा हमारा Model, तीसरे हमारे मिडलवेयर्स और चौथे हमारे सर्विस प्रोवाइडर्स। आने वाली वीडियो में इनके अंदर डिटेल में बताऊंगा। अभी के लिए देखो जो कंसोल वाला folder होता है ना, ये हमारी कमांड्स, अगर हमें कस्टम कमांड लिखनी होती है उनके काम में आता है। जब आपको पता है हम कमांड्स Laravel के अंदर बहुत सारे यूज़ करते हैं, P H P artisan serve भी कमांड होती है जो हम स्टार्ट करने के लिए यूज़ करते हैं, Controller बनाने के लिए, Model बनाने के लिए यूज़ होती हैं। हो, हो सकता है कि हमें कुछ कस्टम कमांड की भी जरूरत पड़े तो वो हम कर्नल के अंदर लिखते हैं, राइट। एक्सेप्शन हैंडलिंग के अंदर बेसिकली हम कभी काम करते नहीं है, बट इसके अंदर हमारी जो कोड होता है उसकी एक्सेप्शंस लिखी होती हैं। एच टी टी पी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसके अंदर दो folder होते हैं, कंट्रोलर्स जिसके अंदर हमारा Controller लिखते हैं। कंट्रोल क्या करता है, हमारी सेंट्रल यूनिट होती है, Model और व्यू को कंट्रोल करता है, यानी कि database और जो हमें Html दिखता है उन दोनों के बीच में एक मिडल मिडल लेयर होती है। बाकी बहुत डिटेल के अंदर मैं आने वाली वीडियो में बताऊंगा। अब ये होता है एक मिडलवेयर। मिडलवेयर क्या होता है, जब हमें आ, कोई यूज़र हमारा कुछ एक्सेस करने की कोशिश करता है हमारी वेबसाइट का कि वो लॉग्ड इन है या नहीं है, या फिर कुछ हम फिल्टर लगाना चाहते हैं, तो हम मिडलवेयर के अंदर लगा सकते हैं। यानी कि हम फिल्टर कर सकते हैं यूज़र्स को कि वही यूज़र आ सकते हैं जो लॉगिन हैं, या फिर जो 18 साल से ऊपर के हैं वो आ सकते हैं, या फिर मेल से एक्सेस कर सकते हैं, फीमेल से एक्सेस कर सकते हैं। ऐसे कोई भी चेक्स लगाने हो वो लगा सकते हैं, राइट। सो और ये एक जगह पे लगाने के बाद उनको बार बार यूज़ कर सकते हैं, पूरे राउट के ऊपर ये यूज़ हो सकते हैं और पूरे एप्लीकेशन के ऊपर भी यूज़ हो सकते हैं, ठीक है। देन बात आती है हमारी कर्नल की। कर्नल बेसिकली जो मिडलवेयर होते हैं उनको रजिस्टर करने का काम आता है। Model, इसके अंदर हम डेटा बेस से जो कनेक्शन के लिए फाइल्स यूज़ होती हैं वो यूज़ करते हैं। जैसे यूज़र्स है तो ये जो यूज़र है तो ये यूज़र्स नाम की जो database के अंदर टेबल होगी उससे कनेक्ट करेगा, राइट। तो ऐसे ही यहाँ पे जो database से में कनेक्शन बनाने होते हैं तो हम यहाँ पे हमारी उनका फाइल्स लिखते हैं और यहाँ पे हम इनके अंदर में जॉइंट्स भी लगाते हैं और database से रिलेटेड बहुत सारा काम भी करते हैं, राइट। देन प्रोवाइडर्स आते हैं। बेसिकली प्रोवाइडर्स जो beginners लेवल पे तो यूज़ नहीं करे जाते हैं, बट स्टिल मैं अगर आपको बताना चाहूँ तो जैसे कि हम ऑथराइजेशन करते हैं साइन अप वगैरह की और लॉगिन वगैरह की, तो उसके लिए ऑथराइजेशन सर्विस प्रोवाइडर यूज़ होता है, Routing के लिए राउटर सर्विस प्रोवाइडर यूज़ होता है। तो इस तरह की वो चीज़ें होती हैं जो हम जो सर्विस प्रोवाइडर्स लिखते हैं वो इस वाले Folder के अंदर लिखते हैं। बूटस्ट्रैप, बूटस्ट्रैप के अंदर आपको एक ही फाइल मिलेगी ऐप डॉट जे एस। ये फाइल क्या करती है, आपकी एप्लीकेशन को लोड करने के काम आते हैं। जब हम लोग एक्सेस करते हैं, जैसे कि मैंने अभी के लिए ये वाला यू आर एल डाला है, तो जो लारावेल की फाइल्स होते हैं इनको लोड करती है Html के साथ में, राइट। तो बूटस्ट्रैप कर देती है, हम इसको बोलते हैं बूटस्ट्रैप। कैशे के अंदर कैशे वाली जो हमारी लारावेल की फाइल्स होती हैं वो पड़ी रहती हैं, अभी के लिए जनरेट नहीं होंगी, जैसे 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 काम करेंगे और भी जनरेट होती रहती हैं, राइट। कॉन्फ़िगरेशन फाइल के अंदर हम हर तरीके की कॉन्फ़िगरेशन करते हैं, ऐप की कॉन्फ़िगरेशन, कैशे की कॉन्फ़िगरेशन, database की कॉन्फ़िगरेशन, लॉगिन की कॉन्फ़िगरेशन, मेल्स की कॉन्फ़िगरेशन, सेशंस की कॉन्फ़िगरेशन, हर तरीके की कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे होती है। Database वाला जो Folder होता है इसके अंदर, हाँ यहाँ पे देख सकते हो database वाला और ये जो कॉन्फ़िगरेशन वाला Folder था, दोनों इंपॉर्टेंट होते हैं। Database वाला भी होता है, शायद मैं यहाँ पे लिखना भूल गया हूँ, राइट। और database के अंदर चाहे वो सीडिंग हो, माइग्रेशन हो और फैक्ट्री हो, चाहे डमी डेटा हो, चाहे हमें आ, हमारे कोड के थ्रू जो हमारे यहाँ पे डाटा पड़ा हुआ है इसके ज़रिए हमें टेबल्स वगैरह बनानी हो, या फिर टेबल्स के अंदर डाटा ज़बरदस्ती फेक डाटा एंटर करना हो, तो उनके लिए यहाँ पे बहुत सारी फंक्शनलिटीज़ होती हैं, वो सारी सारी यहीं पे मेंशन होती हैं, राइट। पब्लिक Folder होता है, इसके अंदर आप अपनी आप अपनी आपकी पब्लिक फाइल्स रख सकते हो, जो सी एस एस वगैरह हैं, जो आपने एक्सटर्नल सी एस एस रखनी है, बूटस्ट्रैप की सी एस एस वगैरह वो रख सकते हो। और इंडेक्स डॉट जे एस वो फाइल होती है जो सबसे पहले लोड होती है हमारे Laravel प्रोजेक्ट के अंदर, उसके बाद में बाकी सारी फाइल्स लोड होना शुरू होती हैं। एस टी एक्सेस होती है बेसिकली ये आपका जो सर्वर होता है उसकी कुछ कॉन्फ़िगरेशन आपको चेंज करना हो, यू आर एल की कॉन्फ़िगरेशन, फाइल्स की कॉन्फ़िगरेशन, उसको चेंज करने में काम आती है, राइट। देन हम बात करते हैं रिसोर्स के। रिसोर्स के अंदर अनकम्पाइल्ड पब्लिक फाइल्स जैसे कि सी एस एस, जे एस और लैंग्वेज से रिलेटेड, लोकलाइजेशन से रिलेटेड फाइल्स होती हैं। व्यू के अंदर आपकी जो ब्लेड टेम्पलेट वाली फाइल होती है, जो Html होता है ना, वो आपका यहाँ पे लिखा हुआ है, देखो, राइट। जो आपको यहाँ पे Html दिख रहा है ना, ये वाला, ये सारा का सारा यहाँ पे लिखा हुआ है, राइट। तो यहाँ पे देख सकते हो लारावेल हैज़ वंडर वंडरफुल और यहाँ पे लारावेल हैज़ वंडरफुल कुछ यहाँ पे चीज़ें लिखी हुई हैं। देन आपका आता है राउटर। राउटर के अंदर बेसिकली आपकी ए पी आई के राउट्स, चैनल के राउट्स और वेब के राउट्स, सारी चीज़ें यहीं पे होती हैं। स्टोरेज के अंदर जो फाइल अपलोड वगैरह करते हो वो सारी की सारी यहाँ पे होती हैं। टेस्ट के अंदर जो टेस्ट केसेस लिखोगे वो होते हैं। वेंडर के अंदर आपकी डिपेंडेंसी फाइल होती है, जो कंपोजर डॉट जेसन के अंदर जितने भी हम पैकेज डालते हैं ना, सारे के सारे यहाँ पे होते हैं। ये बेसिकली जो आपका कॉन्फ़िगर एडिटर है उसकी कॉन्फ़िगरेशन के लिए यूज़ होती है, आप ना भी यूज़ करो तो भी कोई दिक्कत नहीं है।
ये आपकी एक डमी इन्वायरमेंट फाइल होती है, ये गिट के लिए यूज़ होती है, इनको इग्नोर कर सकते हो। आर्टिशन जो आपकी ये वाली होती है, ये जो आप आर्टिशन कमांड होते हैं इनको बाय ऑटो लोड वगैरह करती है। पैकेज डॉट जेसन के अंदर हमारी एप्लीकेशन की डिटेल होती है, एप्लीकेशन का नाम, वर्जन, क्या क्या चीज़ें हम यूज़ कर रहे हैं, ये सब कुछ कॉन्फ़िगरेशंस वगैरह, ऑटो लोड वगैरह सब यहीं के ऊपर होता है। और पैकेज डॉट जेसन बेसिकली तब यूज़ में आता है जब आपके हाथ में व्यू जेएस या रिएक्ट जेएस यूज़ करते हो। मान लो कि आपने लारावेल यूआई का पैकेज यूज़ कर लिया, जेट स्ट्रीम यूज़ कर लिया, तब बेसिकली यूज़ में आएगा। और पैक उसके बाद में आता है पी एच पी यूनिट। ये बेसिकली जो आपका ये टेस्ट वाला Folder है जिसके अंदर यूनिट टेस्ट कैसे लिखेंगे उसके साथ में काम आता है। रीडमी आपका प्रोजेक्ट की रीडमी फाइल होती है कि आपका प्रोजेक्ट किस बारे में है, आपको कुछ प्रोटोकॉल्स या इंस्ट्रक्शंस देनी है प्रोजेक्ट को यूज़ करने के लिए, ऐसे ऐसे हमने कोड करा हुआ है, ऐसे ऐसे हमने फंक्शंस करा, तो आप यहाँ पे लिख सकते हो, राइट। और जो आपकी सर्वर डॉट जेसन फाइल होती है, ये बेसिकली अपाचे के अंदर कुछ रीराइट की फंक्शनैलिटी के लिए यूज़ में होती है, जब आपको कुछ आपके अपाचे सर्वर के अंदर कुछ चेंजेस वगैरह करने होते हैं। वेब मिक्स होती है, ये बेसिकली आपकी जो पब्लिक फाइल्स होती है उनको ऑटो लोड करवाने में काम आती है, और ये भी तभी यूज़ होती है जब आप एक फ्रंट एंड फ्रेमवर्क लाइब्रेरी यूज़ कर रहे हो, जैसे कि एंगुलर, व्यू या फिर रिएक्ट वगैरह साथ में यूज़ कर रहे होते हो, राइट। तो ये बेसिकली एक मोटा मोटा सा ओवरव्यू हो गया आपके प्रोजेक्ट की सारी की सारी डायरेक्टरी का। आने वाली वीडियो के अंदर मैं आपको फर्स्ट चेंज करके बताऊँ कि फर्स्ट चेंज क्या करना पड़ता है। ऑल राइट, सो हमने सारी की सारी चीज़ें देख ली हैं कि कौन सी चीज़ें कहाँ पे कर, आ, करनी होती हैं, राइट। सो अभी के लिए मेरा एक बेसिक क्वेश्चन ये है कि हमने यहाँ पे बताया था मैंने आपको कि यहाँ पे हमारी सारी की सारी डिपेंडेंसी, कॉन्फ़िगरेशंस वगैरह होती हैं, ठीक है, और यहाँ पे बहुत सारे पैकेज होते हैं। सो, मुझे किसी एक पैकेज का वर्जन अपग्रेड या डाउनग्रेड करना है तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ, और वो करने के बाद में मुझे कोई कमांड चलानी पड़ेगी या नहीं चलानी पड़ेगी, वो कैसे होगा, ठीक है। तो आपको इसका आंसर देना है और कमेंट बॉक्स में आंसर कर सकते हो या फिर मेरे से पूछ लेना, मैं चार पाँच दिन के बाद में आंसर करूंगा ताकि जिनको अगर किसी को बताना तो वो बता पाएगा, नहीं बताएंगे तो मैं आंसर कर दूंगा, right. So thanks for watching this video. Channel को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। Bye bye, take care.